नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel electrical Guruji पर। दोस्तों, आज हम इलेक्ट्रिकल में यूज़ किए जाने वाले अलग-अलग प्रकार के इलेक्ट्रिकल जॉइंट के बारे में देखने वाले हैं। दोस्तों, आमतौर से जॉइंट लगाने की ज़रूरत हमें कब पड़ती है? जब हमें दो वायर की लंबाई बढ़ानी हो या किसी मेन वायर को जॉइंट देकर सप्लाई लेना हो। तो इसीलिए हमें प्रॉपर इलेक्ट्रिकल जॉइंट के बारे में पता होना ज़रूरी है। आमतौर पर वायर, केबल, ओवरहेड लाइन में यूज़ किए जाने वाले जॉइंट नीचे दिए गए हैं। पहला है Twisted Joint, उसे हम रैट टेल जॉइंट भी कहते हैं। दूसरा है straight Joint, तीसरा है married Joint, चौथा है T joint, पांचवा है Britannia joint और छठवां है Western Union Joint. तो सबसे पहले हमें देखना है Twisted Joint, जिसे हम रैट टेल जॉइंट भी कहते हैं। तो इसे बनाने के लिए वायर का इंसुलेशन एक इंच तक निकाल लेना है। उसके बाद दोनों वायर को हमें क्रॉस में पकड़ना है और इसे ट्विस्ट करते जाना है। तो इस तरीके से ये Twisted Joint होगा हमारा। कॉम्बिनेशन प्लायर से कस लेना है। तो ये है हमारा Twisted Joint. इस प्रकार के जॉइंट का उपयोग हम वही करते हैं जहाँ पर यांत्रिक तनाव यानी मैकेनिकल स्ट्रेस कम हो। इस जॉइंट को अब अगर हम खींचते हैं तो ये जॉइंट आसानी से निकल जाता है। तो इस प्रकार के जॉइंट की मैकेनिकल स्ट्रेंथ अगर हमें बढ़ानी होगी तो हम इसके ऊपर सोल्डर भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार के जॉइंट का उपयोग स्विच बोर्ड में लूपिंग करते वक्त या जंक्शन बॉक्स के अंदर भी किया जाता है। तो नेक्स्ट हमें देखना है straight Joint. तो straight Joint बनाने के लिए वायर का एक या डेढ़ इंच तक इंसुलेशन निकाल लेना है। तो दोनों वायर के जो कंडक्टर है उन्हें हमें स्प्रेड कर देना है, इस तरीके से फैला देना है दोनों को। तो फैलाने के बाद ये जो दोनों साइड के कंडक्टर्स है उन्हें हमें एक दूसरे के अंदर इस तरीके से फंसा देना है। फंसाने के बाद यहाँ पर उन्हें जमा देना है इस तरीके से और उन्हें ऑपोजिट साइड में घुमाना है। तो एक को हम इस तरीके से घुमाएंगे, इसके ऊपर लपेट देना है और दूसरों को और दूसरे को ऑपोजिट में यहाँ पर लपेट देंगे। तो इस तरीके से हमारा जो straight Joint है वो straight Joint बन चुका है। यहाँ पर इस प्रकार का जॉइंट बहुत ही मजबूत होता है, इसलिए इस प्रकार के जॉइंट का उपयोग दो वायर या दो केबल को एक दूसरे से जोड़ने के लिए किया जाता है। तो नेक्स्ट हमें देखना है married Joint. तो married Joint बनाने के लिए वायर का एक या डेढ़ इंच तक इंसुलेशन निकाल लेना है। इंसुलेशन निकालने के बाद जो वायर के कंडक्टर है उन्हें हमें इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देना है। जैसे कि ये हाफ हो गए और ये इक्वली हाफ हो गए। तो ये दोनों को हमें एक दूसरे के अंदर इस तरीके से फंसा देना है। देखिए इस तरीके से फंसा देने के बाद इन्हें ऑपोजिट साइड में लपेटना है। तो एक को इस तरीके से ऑपोजिट साइड में लपेट देंगे और दूसरे को इस साइड में लपेट देना है उस कंडक्टर के ऊपर, ठीक है, इस तरीके से। तो ये बन चुका है हमारा married Joint. तो ये married Joint बहुत ही मजबूत होता है। तो जैसे हमने अभी straight Joint देखा, तो married Joint का भी उपयोग सेम वायर और केबल दोनों की लंबाई बढ़ाने के लिए किया जाता है। तो नेक्स्ट हमें देखना है T joint. तो सबसे पहले समझ लेते हैं T joint कहाँ यूज़ किया जाता है। तो इस प्रकार का जॉइंट किसी मेन केबल या वायर से कभी हमें कनेक्शन लेना हो तो वहाँ पर किया जाता है। तो यहाँ पर जो ब्लू कलर का वायर है उसे हम मेन वायर कहेंगे और जो रेड कलर का वायर उसे जोड़ना है उसे हम ब्रांच वायर कहेंगे। तो आइए बनाते हैं T joint. तो T joint बनाने के लिए सबसे पहले जो मेन वायर है जहाँ से हमें कनेक्शन लेना है तो वहाँ का एक या दो इंच तक इंसुलेशन निकाल लेना है। तो इंसुलेशन निकालने के बाद जो कंडक्टर है उन्हें हमें इक्वली दो पार्ट में डिवाइड कर देना है, ठीक है, इस तरीके से। और जो ब्रांच वायर है उस ब्रांच वायर को दोनों में बीच में डाल देना है, ठीक है, इस तरीके से। तो इस तरीके से डालने के बाद इस ब्रांच वायर को दो पार्ट में डिवाइड कर देना है इस तरीके से, और दोनों को अपोजिट साइड में लपेटते जाना है, मतलब ज्वाइन करते जाना है कुछ इस तरीके से। देखिए, तो एक वायर जो है ये ऑपोजिट में इस तरीके से लपेटते जाना है, इस तरीके से। तो ये हो गई पहली, और दूसरे वायर को भी अपोजिट साइड में लपेटते जाना है कुछ इस तरीके से। तो दूसरी साइड की भी वायर हमने लपट ली है। तो इस तरीके से हमारा जो T joint है वो T joint बन चुका है। तो ये T joint भी दोस्तों बहुत ही मजबूत होता है। देखिए, ये T joint भी बहुत ही मजबूत होता है। तो इस T joint का उपयोग हमेशा हम किसी मेन वायर या मेन केबल से अगर हमें सप्लाई लेना हो, सप्लाई कनेक्ट करना हो, तो इसी T joint का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। पांचवा और छठवां जॉइंट ओवरहेड लाइन में यूज़ होता है, तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो। तो दोस्तों, आज के टॉपिक में आपने देखा इलेक्ट्रिकल वायर, केबल और ओवरहेड लाइन में यूज़ होने वाले अलग-अलग प्रकार के जॉइंट के बारे में। तो दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। Thank you.